भारत का सर्वोच्च विधान भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। भारत के संविधान के निर्माण से पहले देश के कानून और व्यवस्था का पालन किया, जो कि अंग्रेजों द्वारा निर्देशित किया गया था। 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ, इसीलिए भारतीय इतिहास में इस दिन का बहुत बड़ा महत्व है। संविधान दिवस हमारे स्वतंत्र राष्ट्र भारत के गौरव का प्रतिनिधित्व करता है और हमारे स्वतंत्र राष्ट्र भारत की वास्तविक भावना को दर्शाता है। संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष Dr. Bhimrao Ambedkar के 125वें जयंती वर्ष के रूप में प्रथम बार 26 November 2015 को संविधान दिवस मनाया गया। इस दिन शिक्षण संस्थान में बच्चों को संविधान की प्रस्तावना एवं मौलिक कर्तव्यों की जानकारी दी जाती है। संविधान दिवस मनाने का मकसद नागरिकों को संविधान के प्रति सचेत करना, समाज में संविधान के महत्व का प्रसार करना है। भारतीय संविधान भारत की सर्वोच्च शक्ति है और यहाँ तक कि भारत की संसद के पास संविधान को प्रत्यादिष्ट करने की शक्ति नहीं है। संविधान दिवस वह दिन है जब हमारा राष्ट्र भारत 15 अगस्त 1947 को ब्रिटिश शासन से स्वतंत्र होने के बावजूद वास्तविक अर्थों में एक संप्रभु देश बन गया था। Dr. Bhimrao Ambedkar के नेतृत्व में एक समिति बनाई गई थी और इसमें लगभग दो साल 11 महीने और 18 दिन का वक्त लगा था। India अर्थात भारत राज्यों का एक संघ है। यह संसदीय प्रणाली की सरकार वाला एक स्वतंत्र प्रभुसत्ता संपन्न समाजवादी लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। यह गणराज्य भारत के संविधान के अनुसार शासित है और आज भारत का संविधान दिवस है।